ताटा मोटर्स ने बहुत ही शानदार SUV गाड़ियां बनाई हैं और इन में से एक है ताटा हेक्सा जो की लंबे वक्त से काफी पसंद की जाने वाली गाड़ी बनी हुई है कमपनी ने थोड़े वक्त पहले ही इस गाड़ी को अपडेट करके इसके नए वेडियन को लॉंच करा है जिसके बारे में आज हम आपको बता रहे हैं और हम ऐसे ही अपडेट आपको हर दिन देते रहते हैं तो प्लीज आप हमारे चैनल एंजे हिंदी को सब्सक्राइब करके बेल का आइकॉन जरूर प्रेस कर लीजे ताकि आप हमारे कोई भी वीडियो मिस न करें बात करें टाटा हेकसा के नए चेंजिस की तो इस गाड़ी में आपको बाहर और अंदर दोनों ही तरफ काफी चेंजिस मिलेंगे टाटा हेकसा के नए एकस्टी, एकस्टी ए और एकस्टी 4x4 के अंदर कंपनी ने 7 इंच का टॉट्स्क्रीन इंफोटेन्मिन सिस्टम दिया है जो की 10 JBL स्पीकर्स के साथ ये सिस्टम एंड्रॉइड आउटो को सपोर्ट करता है इसके पहले गाड़ी में सिर्फ 5 इंच का टॉट्सक्रीन इंफोटेन्मिन सिस्टम होता था साथ ही अब दोनों ही गाड़ियों में ड्यूल टोन कलर ऑप्शन भी मिलता है जिसमें रूफ का कलर टाइटेनियम ग्रे या फिर इंफिनिटी ब्लैक हो सकता है कलर के साथ ही गाड़ी में 19 इंच के डामेंड कट अलोई वील मिलेंगे और कुछ वेरियंस में 16 इंच के चारकोल ग्रे शेड़ वाले अलोई वील मिल सकते हैं इंजिन के मामले में कंपनी ने कोई ज़ादा चेंजिस नहीं करे हैं और गाड़ी में आपको 2.2 लीटर का डीजल इंचन मिलता है जिसमें 2 पावर आप्शन आते हैं बेस वेरियंस से गाड़ी को 148 बीएच्पी की पावर और 320 नूटन मीटर का टार्क मिलता है और इसमें आपको 5 स्पीट का मैनूल ट्रांस्मिशन मिलता है अगर आप टॉप वेरियंस चुनते हैं तो गाड़ी को 154 बीएच्पी की पावर और 400 नूटन मीटर का टार्क मिलता है साथ ही इस वेरियंस के साथ 5 स्पीट का मैनूल ट्रांस्मिशन तो मिलता ही है 6 स्पीट का आटोमेटिक ट्रांस्मिशन भी मिल सकता है कीमत की बात करें तो टाटा हेकसा की शुरुवाती कीमत 12,99,000 से शुरू होती है जो की मॉडल के हिसाब से बढ़ते हुए 18,37,000 रूपीस तक जा सकती है आपको टाटा की यह अपडेटिट गाड़ी कैसी लगी? हमें जरूर बताईए और हमारे वीडियो को लाइक और शेर जरूर करिए थैंक यू वेरी माच